आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, ये है MNS न्यूज नेटवर्क, मैं हूं आपके साथ आरती। आइए देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। सीएम केसीआर का डीजीपी को निर्देश, पूर्व प्रोफेसर सहित एक सौ बावन लोगों के खिलाफ दर्ज यूपीपीए का मुकदमा ले वापस। तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव केसीआर ने शनिवार को पुलिस महानिदेशक डीजीपी अंजनी कुमार को हैदराबाद विश्वविद्यालय के पूर्व प्रोफेसर और मानवाधिकार कार्यकर्ता जी हरगोपाल तथा एक सौ इक्यावन अन्य लोगों के खिलाफ गैरकानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम वापस लेने का निर्देश दिया। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद डीजीपी ने मुलुगु एसपी गौस आलम को यूएपीए के तहत हरगोपाल और अन्य के खिलाफ दर्ज प्राथमिकी को वापस लेने पर विचार करने के लिए कहा। कितने लोगों के खिलाफ दर्ज हुआ था यूपीपीए के तहत मामला? तेलंगाना में पहली बार मुलुगु जिले की तदवई पुलिस ने दो हज़ार बाईस में हरगोपाल सहित एक सौ बावन लोगों के खिलाफ यूएपीए के तहत मामला दर्ज किया था। पुलिस ने बावन पेज की प्राथमिकी में एक सौ बावन लोगों को नामजद किया, जिन पर यूएपीए के तहत मामला दर्ज किया गया है। प्राथमिकता के मुताबिक उन्नीस अगस्त दो हज़ार बाईस को शिकायतकर्ता वी शंकर पसरा सर्कल में अपनी ड्यूटी कर रहे थे, जब उन्हें तेलंगाना के राकपा माओवादी के सदस्यों की बेरेला वन क्षेत्र में एक अवैध सभा के बारे में सूचना मिली, जिसमें बड़े चौका राव, कंकनला राजी रेड्डी, कोयदा सबैया, कुसरमा मगु, मदकल सन्नाल और अन्य शामिल थे। माओवादियों के साथ कथित संबंधों को लेकर दर्ज हुआ था मामला। मानवाधिकार कार्यकर्ता हरगोपाल पर एक सौ इक्यावन अन्य लोगों के साथ पुलिस माम द्वारा माओवादियों के साथ कथित संबंधों के लिए यूएपीए के तहत मामला दर्ज किया गया था। हालांकि उन्होंने दावा किया था कि उन्हें इस बात का कोई सुराग नहीं था कि उन पर क्या आरोप है। हरगोपाल ने समाज को जवाब देने का आह्वान किया था, क्योंकि यूएपीए के तहत बुक किए गए सभी लोगों ने नागरिक स्वतंत्रता और तेलंगाना के लिए अलग राज्य के लिए लड़ाई लड़ी थी। दरअसल हरगोपाल हैदराबाद विश्वविद्यालय में स्कूल ऑफ सोशल साइंसेज के डीन के रूप में काम कर चुके हैं। आइए देखते हैं अगली खबर की तरफ। शिवसेना यूबीटी के एक और सिपाही शिशिर शिंदे ने छोड़ी पार्टी, बोले एक साल से ऊपर नेता था लेकिन। महाराष्ट्र के पूर्व विधायक शिशिर शिंदे ने शनिवार को बड़ा कदम उठाते हुए शिवसेना यूबीटी से इस्तीफा दे दिया। शिशिर शिंदे इस बात से नाराज है कि पार्टी का उपनेता बने उन्हें साल भर हो गया, लेकिन नेतृत्व में उन्हें अभी तक कोई जिम्मेदारी नहीं दी। बात उन्होंने अपने रेजिग्नेशन लेटर में भी लिखी और उद्धव ठाकरे को पत्र सौंपा। शिशिर शिंदे का आरोप है कि छह महीने से उद्धव ठाकरे उनसे मिल भी नहीं रहे थे। तमाम कोशिशों के बाद भी पार्टी अध्यक्ष से मिलना असंभव हो गया था। वहीं उनका यह भी कहना था कि मन का काम करने के लिए नहीं मिल रहा था। शिशिर शिंदे ने उद्धव ठाकरे को जो पत्र सौंपा उसमें लिखा कि चार से तक से उन्हें कोई जिम्मेदारी नहीं दी गई, फिर उन्हें अलंकारिक पद दिया गया, इसलिए उनके चार साल बर्बाद हो गए। इस काम से चर्चा में आए थे शिशिर शिंदे। गौरतलब है कि 22 साल पहले साल दो हज़ार उन्नीस सौ इक्यानवे में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में भारत पाकिस्तान का मैच होने वाला था। उस समय कुछ अन्य पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ मिलकर यह क्रिकेट मैच रोकने के लिए शिशिर शिंदे ने स्टेडियम की पिच खोद दी थी। तभी से वह चर्चा में आ गए थे। इसके बाद साल 2005 में राज ठाकरे के शिवसेना छोड़ने पर शिशिर शिंदे ने उनका समर्थन किया था और साथ ही पार्टी छोड़ दी थी। फिर साल 2018 में शिशिर शिवसेना में वापस आए, लेकिन 2022 तक उन्हें कोई खास जिम्मेदारी नहीं दी गई। इसके बाद एकनाथ शिंदे के विद्रोह करने पर शिशिर शिंदे को शिवसेना के उपनेता की जिम्मेदारी दी गई। हालांकि उनका कहना है कि इस एक साल में भी पार्टी नेतृत्व ने खासा जिम्मेदारी नहीं दी, जिस वजह से वह पार्टी छोड़ रहे हैं। आइए देखते हैं अगली खबर की तरफ। महाराष्ट्र में खोखा का प्रदर्शन करेगी NCP, एकनाथी शिवसेना के खिलाफ मनाएगी गद्दार दिवस। महाराष्ट्र की राजनीति में एक बार फिर बवंडर उठने वाला है। वजह यह है कि पिछले साल भाजपा के इशारे पर शिवसेना में हुई फूट पर राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी NCP 20 जून को एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना के हुई बगावत की पहली बरसी को गद्दार दिवस के रूप में मनाएंगी। शिवसेना में बगावत के बाद महाराष्ट्र की महाविकास आघाड़ी एमवीए के सरकार जून 2022 को गिर गई थी। बताते चले कि एमवीए के उद्धवी सेना, NCP और कांग्रेस एक, एक तीसरे के घटक है। महाराष्ट्र में खोखा का प्रदर्शन। NCP की महाराष्ट्र इकाई के अध्यक्ष जयंत पाटिल ने पार्टी कार्यकर्ताओं से शिवसेना के बागी विधायकों के खिलाफ प्रदर्शन की अपील की। उन्होंने शनिवार को कहा कि NCP कार्यकर्ताओं को शांतिक रूप से खोखा रुपयों का भरे बक्से दिखाकर पूरी ताकत से प्रदर्शन आयोजित करना चाहिए, जिसके आधार पर एकनाथ शिंदे सरकार सत्ता में आई है। शिंदे शिविर की खुशी क्षणिक। उन्होंने पार्टी के कार्यकर्ताओं से अपील की है कि वह जनता को बताए कि शिंदे शिविर की खुशी क्षणिक है, जिसके गुट को निर्वाचन आयोग ने वास्तविक शिवसेना कगार दिया है और इस सरकार के गिने चुने दिन बचे हैं। NCP ने की कई जनसभाएं। शरद पवार की अध्यक्षता वाली पार्टी ने इससे पहले जनसभाएं आयोजित की थी, जिसमें महाराष्ट्र के राजनीतिक संकट पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले और विधायक उपाध्यक्ष राहुल नार्वेकर 16 विधायकों को अयोग्य करार देने के कर्तव्य से बंधे हुए थे, उनकी जानकारी दी थी। अब आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाइको, फेसबुक और कई सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news T V dot com पर। फिलहाल वक्त चला दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम खबरें। बने रहिए MNS NEWS पर। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.